नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज कंप्यूटर की दूसरी क्लास रहेगी और आज इसमें हम पढ़ेंगे Input devices. तो देखिए, सबसे पहली बात जो जो मैंने नाम लिख रखे हैं, ये सारे Input devices हैं, इनके नाम देखिए बिल्कुल आपको टिप्स पर होने चाहिए या बिल्कुल आपको याद होने चाहिए, क्योंकि इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। या तो आपको देखिए डिवाइस का नाम दे रखा होगा, जैसे कि डिजिटल कैमरा क्या है, तो ऑप्शन दे रखे होंगे, जे एक इनपुट डिवाइस आउटपुट डिवाइस है, तो इस तरीके से ऑप्शन दे रखे होंगे। दूसरी तरह किस तरीके से जब प्रश्न बन सकता है, ऐसे हो सकता है कि आपको देखिए चार ऑप्शन दे रखे होंगे और हर ऑप्शन में तीन तीन डिवाइसेस के नाम दे रखे होंगे और आपसे पूछा जा रहा होगा कि कौन सा कॉम्बिनेशन जो आपको ऑप्शन दे दे रखे हैं इनमें से कौन सा कॉम्बिनेशन Input devices को शो करता है या Input devices है। तो जाने कि आपको सभी के नाम फिर याद याद होने चाहिए। तो मैं एक बार आपको नाम बोल देता हूँ। तो देखिए, keyboard, mouse, track ball, joystick, light pen, scanner, O C R, M I C R, B C R, O M R, touch screen, digital camera या web camera, microphone, smart card reader, graphics tablet, video capture hardware, ये सारे Input devices के क्या हैं, एग्जाम्पल्स हैं। तो इन सभी के नाम आपको याद होने चाहिए। और देखिए साथ में आपको इन्वेंटर्स के नाम याद होने चाहिए। इन्वेंटर्स बीच बीच में मैं आपको बता दूंगा कुछ जो महत्वपूर्ण है, लेकिन इन्वेंटर्स आप खुद या तो गूगल कर लीजिए, तो इन्वेंटर्स के नाम भी आपको याद होने चाहिए। और इसके अलावा फुल फॉर्म्स वो मैं आपको साथ साथ में बताता रहूँगा, परंतु इन्वेंटर्स के नाम भी आपको याद होने चाहिए। और देखिए 120 क्वेश्चन कंप्यूटर से पूछे जाएंगे। पिछले वीडियो मैंने आपको कहा था कि 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो मैंने पिछले एग्जाम के बेस पर कहा था, परंतु जब मैंने नोटिफिकेशन पूरा पढ़ा तो 120 क्वेश्चन आपको कंप्यूटर से पूछे जाएंगे, यानी कि इसका मेन पार्ट जो एग्जाम का रहने वाला वो कंप्यूटर ही रहने वाला है। तो कंप्यूटर हम बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे, पूरा सिलेबस हम कवर करेंगे, तो आप ये सब नाम आप याद रखेंगे। देखिए इनपुट होती क्या है, इनपुट होती है जो भी डाटा हम कंप्यूटर को देते हैं, जो भी हम डाटा कंप्यूटर को देते हैं उसे हम कहते हैं कि इनपुट, उसे हम कहते हैं इनपुट। यानी कि जो भी हमने <clears throat> data कंप्यूटर को दिया उसे हम कहते हैं इनपुट। यानी कि इनपुट क्या है, ऐसे हम मैं इसे ऐसे भी कह सकता हूँ man to machine communication. Input को मैं क्या कह सकता हूँ, मैन टू मशीन कम्युनिकेशन, या आदमी से मशीन का जो वार्तालाप उसे क्या कहते हैं, इनपुट कहते हैं। और इनपुट जिस डिवाइस के द्वारा दी जाती है उसे हम कहते हैं Input devices, और ये सारे उसके एग्जाम्पल है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे कीबोर्ड से। देखिए हम इनको डिटेल में पढ़ेंगे क्योंकि इनसे अलग अलग इनसे भी क्वेश्चन बन सकते हैं और किस किस तरह से किससे क्या क्वेश्चन बनेगा वो भी मैं आपको बिल्कुल इस वीडियो में बिल्कुल डिटेल में बताऊंगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कीबोर्ड की। I hope आपने ये सारे नोट कर लिए होंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कीबोर्ड की। तो देखिए कीबोर्ड के इन्वेंटर का नाम सबसे पहले आपको पता होना चाहिए। देखिए जिनको जिसको कीबोर्ड के इन्वेंटर का नाम सबसे पहले पत, पहले से पता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो इन्वेंटर के नाम आप खुद से याद करेंगे। तो देखिए कीबोर्ड <clears throat> जो स्टैंडर्ड कीबोर्ड है, यानी कि जिनका यूज़ अब हो रहा है, तो उसमें देखिए कितनी कीज़ होती हैं, 104 कीज़ होती हैं।
<clears throat> तो 104 कीज़ होती हैं। सबसे पहली बात देखिए, कीबोर्ड पर बहुत सारे कीज़ होती हैं। कीज़ पर क्या होता है, टेक्स्ट, टेक्स्ट लिखे होते हैं, यानी कि कीबोर्ड का यूज़ हम क्या करते हैं, टेक्स्ट इनपुट करने के लिए। 104 कीज़ होती हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, देखिए ए से लेकर जेड तक की उस पर कीज़ होती हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ए से लेकर जेड तक की। आपने देखा कीबोर्ड पर ए से जेड तक की कीज़, इन्हें हम कहते हैं अल्फ़ाबेटिक कीज़। इन्हें हम क्या कहते हैं, अल्फ़ाबेटिक कीज़। इसके अलावा देखिए जीरो से नौ तक के <clears throat> नंबर कीज़ होती हैं उस पर, तो इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें हम कहते हैं न्यू न्यूमेरिक कीज़। इन्हें हम कहते हैं न्यूमेरिक कीज़। इसके अलावा देखिए एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक आपने फंक्शन कीज़ ऊपर देखी होंगी, तो इन्हें हम कहते हैं function keys. Function keys, function key और इनकी संख्या कितनी होती है, बारह। देखिए कभी-कभी फंक्शन कीज़ कितनी होती हैं, बारह। एक प्रश्न तो ये बनता है। इनके क्या क्या अलग अलग काम, एफ वन का क्या काम, एफ टू का, जे मैं आपको बताऊंगा। तो बारह कीज़ होती हैं। इसके अलावा देखिए इनसे क्वेश्चन डायरेक्ट <clears throat> कभी कभी ऐसे भी बन जाता है कि एफ थ्री, एफ थ्री किस की का उदाहरण है, तो ऑप्शन दे रखे होंगे अल्फ़ाबेटिक की, न्यूमेरिक की, फंक्शन की। तो एफ थ्री क्या है, फंक्शन की, तो ये भी आप याद रखेंगे। इसके अलावा अब हम बात करेंगे, देखिए इस तरीके के चार एरो कीज़ भी कीबोर्ड पर होती हैं, तो इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें हम कहते हैं नेविगेशन कीज़। बात करेंगे अब हम नेविगेशन कीज़ की। तो देखिए जिस एरो का साइन राइट साइड को उसे हम कहते हैं राइट एरो की, लेफ्ट साइड वाली को लेफ्ट एरो की, जो ऊपर है अप एरो की और जो नीचे है वो डाउन एरो की। सबसे पहले हम बात करेंगे लेफ्ट एरो की की। किसकी हम बात करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे लेफ्ट एरो की की। Left arrow key, left arrow key. तो देखिए जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे मैं जहाँ नाम लिखता हूँ कोई, मान लीजिए मैंने नाम लिखा मनीष कुमार, मनीष कुमार। अब मैं आपको यूज़ बताने जा रहा हूँ कि लेफ्ट एरो की का यूज़ क्या होता है और इससे प्रश्न कैसे बनेगा एग्जाम में। तो मान लीजिए जो आपका कर्सर है, कर्सर are के किस साइड में है, दाईं साइड में है। अब मान लीजिए आप एक एक करैक्टर आगे जाना चाहते हैं, कर्सर को एक एक करैक्टर आगे लेकर जाना चाहते हैं, यानी कि पहले आर पर लेकर जाना चाहते हैं, उसके बाद ए पर, उसके बाद एम पर, उसके बाद यू पर, उसके बाद के पर। तब किस की का यूज़ करेंगे हम, तब हम यूज़ करेंगे लेफ्ट एरो की का यूज़। किसका यूज़ करेंगे, लेफ्ट एरो की का क्या करेंगे, लेफ्ट एरो की का क्या करेंगे यूज़, यानी कि <clears throat> cursor को वन करेक्टर लेफ्ट मूव करना हो, वन करेक्टर लेफ्ट मूव करना हो तो लेफ्ट एरो की का हम यूज़ करेंगे। देखिए करेक्टर और वर्ड में बहुत डिफरेंस है, मैंने कहा करेक्टर ना कि वर्ड, एक एक लेटर यानी कि एक एक लेटर वर्ड तो देखिए ये पूरा हो गया, जैसे कि कुमार ये पूरा वर्ड है, वर्ड नहीं एक एक करेक्टर कर्सर को लेफ्ट साइड लेकर जाना हो तब हम यूज़ करेंगे, यानी कि वन करेक्टर लेफ्ट कर्सर को अगर मूव करना हो तब हम यूज़ करेंगे लेफ्ट एरो की। अब मान लीजिए पूरे वर्ड को जो कर्सर है उसे वन वर्ड लेफ्ट मूव करना हो तब हम किसका यूज़ करेंगे, तब हम देखिए यूज़ करेंगे control plus left arrow key, control plus left arrow key. Control plus left arrow key का यूज़ हम तब करेंगे जब हमने वन वर्ड लेफ्ट मूव करवाना हो कर्सर को। तो control plus left arrow key का यूज़ क्या हो गया, one word, one word cursor को left move, one word left move करवाना हो अगर कर्सर को, तब हम यूज़ करते हैं control plus left arrow key. तो ये आप याद रखेंगे, अगर वन करेक्टर लेफ्ट मूव करना हो कर्सर को तब हम सिर्फ एरो, लेफ्ट एरो की का यूज़ करेंगे। अगर पूरा वर्ड, वर्ड जो कर्सर को लेफ्ट मूव करवाना हो तब हम यूज़ करेंगे control plus left arrow key. पूरा वर्ड यानी कि आपका मालिक कर्सर एच पर है, मनीष के एच के दाईं ओर है, और आप कर्सर को ले जाना चाहते हैं एम के आगे, एम के लेफ्ट साइड, तब हम यानी कि एक पूरा वर्ड कर्सर को आपने मूव करवाना, तब हम यूज़ करेंगे control plus left arrow key. अब हम बात करते हैं, अब देखिए लेफ्ट, अब बात करेंगे हम राइट एरो की की, राइट एरो की की, राइट एरो की। तो देखिए इसका भी सेम यूज़ है बिल्कुल उसी की तरह। उसके बाद control plus right arrow key, control plus right arrow key. तो देखिए बिल्कुल सी, सेम है जो मैंने आपको लेफ्ट एरो की के बारे में बताया, बिल्कुल सेम है, सिर्फ डिफरेंस क्या रहेगा, इस बार लेफ्ट की जगह क्या होगा, राइट। जब आपने कर्सर को वन करेक्टर राइट मूव करवाना हो तब सिर्फ लेफ्ट सॉरी राइट एरो की का यूज़ करेंगे। अगर वन वर्ड राइट मूव करवाना हो कर्सर को तब हम यूज़ करेंगे control plus right arrow key. I hope आपको जो समझ आ गया होगा। अब हम बात करेंगे अप एरो की की। अब हम बात करेंगे अप एरो की, यानी कि जब एरो का निशान ऊपर की साइड हो तब उसे हम कहते हैं अप एरो की, अप एरो की। तो देखिए मान लीजिए आपका कर्सर सातवीं लाइन पर ब्लिंक कर रहा है, आपने उसे छठी लाइन पर ले जाना है, पांचवीं लाइन पर ले जाना है, चौथी लाइन पर ले जाना, तीसरी लाइन पर ले जाना है, यानी कि एक एक लाइन ऊपर ले जाने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, अप एरो की को, अप एरो की का। यानी कि कर्सर आपका जहाँ पर ब्लिंक कर रहा है मान लीजिए, ठीक है, तो एक एक लाइन कर्सर को ऊपर ले जाने के लिए हम किसका यूज़ करेंगे, अप एरो की का। I hope आपको ये भी पता चल गया होगा। वन लाइन अप ले जाने के लिए, वन लाइन अप मूवमेंट करवाने के लिए कर्सर की एक एक लाइन, तो हम करेंगे अप एरो की का यूज़। अगर control plus up arrow key की बात की जाए, control plus up arrow key की बात की जाए, तब कर्सर कितना मूव होगा? अगर सिर्फ एक एक लाइन ऊपर ले जानी तब तो सिर्फ ओनली अप एरो की। अगर कंट्रोल प्लस अप एरो की की मैं बात करूं तो एक पैराग्राफ, तो एक पैराग्राफ, मान लीजिए आप किसी डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हैं <clears throat> तो एक पैराग्राफ कर्सर को ऊपर ले जाने के लिए हम यूज़ करेंगे कंट्रोल, यानी कि एक पैराग्राफ, एक पैराग्राफ ऊपर ले जाने के लिए। तो देखिए इनसे डायरेक्ट प्रश्न बनेगा, आपको दे रखा कंट्रोल प्लस अप एरो की का यूज़ क्या होगा, आपको ऑप्शन दे रखे होंगे एक लाइन ऊपर ले जाने के लिए कर्सर को, एक पैराग्राफ ऊपर ले जाने के लिए, तो एक पैराग्राफ ऊपर चला जाएगा आपका कर्सर जब आप control plus up arrow key क्या करेंगे, प्रेस करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे डाउन एरो की की, तो डाउन एरो की का बिल्कुल सेम है जो, जो हमने अप एरो की का मैंने आपको फंक्शन बताया, डाउन की का ही वही बस वो अप था, अप डाउन। पहले कर्सर ऊपर की तरफ जा रहा था, अब क्या होगा नीचे की तरफ। अगर एक एक लाइन नीचे की तरफ ले जाना है कर्सर को तब हम यूज़ करेंगे डाउन एरो की का, ठीक, एक एक लाइन तब हम यूज़ करेंगे डाउन एरो की का। अगर एक पैराग्राफ नीचे ले जाना हो कर्सर को तब हम यूज़ करेंगे control plus down arrow key का। तो ये क्या रखेंगे आप याद। अब हम बात करेंगे, देखिए हमने बात कर ली नेविगेशन कीज़ की, अब हम बात करेंगे होम कीज़ की। अब हम बात करेंगे होम की की। होम की का यूज़ अब देखेंगे, होम की का यूज़ क्या, क्या होता है। देखिए मान लीजिए वर्तमान में आपका जो कर्सर है किसी लाइन में ब्लिंक कर रहा है, कोई लाइन है उसमें आपका कर्सर क्या कर रहा है, ब्लिंक कर रहा है। आप उस कर्सर को लाइन की स्टार्टिंग में ले जाना चाहते हैं, लाइन की स्टार्टिंग में ले जाना चाहते हैं, तब हम आप प्रेस करेंगे होम की, यानी कि लाइन की शुरुआत या लाइन की स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में तो लाइन की स्टार्टिंग में कर्सर को, लाइन की स्टार्टिंग में कर्सर को ले जाने, देखिए आप कैसा लिख रहा है आपको समझ नहीं आ रहा, मैं आपको बोलकर बता रहा हूं कि लाइन की स्टार्टिंग में कर्सर को ले जाने के लिए हम किसका यूज करेंगे, होम की का। किसका यूज करेंगे, होम की का। तो ये आप याद रखेंगे। अब कंट्रोल प्लस, अगर मैं कंट्रोल के साथ होम की को प्रेस करूं तब क्या होगा, कंट्रोल प्लस होम की। मान लीजिए आप किसी डॉक्यूमेंट फाइल में काम कर रहे हैं, वो डॉक्यूमेंट जब फाइल 10 पेजेस की है, 10 पेजेस की है, आप मान लीजिए सातवें पेज पर कर रहे हैं काम, आप काम कर रहे हैं सातवें पेज पर, यानी कि आपका जो कर्सर है वो सातवें पेज पर ब्लिंक कर रहा है। आप डॉक्यूमेंट की स्टार्टिंग में जाना चाहते हैं, डॉक्यूमेंट या फाइल की स्टार्टिंग में जाना चाहते हैं, तब आप यूज़ करेंगे कंट्रोल प्लस होम की। यानी कि अगर सिर्फ आप लाइन की स्टार्टिंग में जाना चाहते हैं तब आप सिर्फ होम की, अगर आप डॉक्यूमेंट की स्टार्टिंग में जाना चाहते हैं तब आप यूज़ करेंगे कंट्रोल प्लस होम की। तो ये आप याद रखेंगे। अब हम बात करेंगे एंड की की। अब हम बात करेंगे एंड की की। अब देखिए इसका फंक्शन बिल्कुल होम की के जैसा ही है, बस होम की का यूज़ करते हैं हम स्टार्टिंग में आने के लिए, चाहे वो डॉक्यूमेंट की स्टार्टिंग हो चाहे लाइन की स्टार्टिंग। एंड से पता चल रहा है एंड यानी कि अंत में जाने के लिए। मान लीजिए वर्तमान में कर्सर आपका जिस भी लाइन में काम कर रहा है उस लाइन की अंत में जाने के लिए, उस लाइन की एंड पोजीशन में जाने के लिए, एंड में जाने के लिए आप यूज़ करेंगे एंड की का, यानी कि लाइन के अंत में जाने के लिए, अंत में जाने के लिए कर्सर को उसके अंत में ले जाने के लिए आप सिर्फ एंड की प्रेस करेंगे। और अगर बात करूं कंट्रोल प्लस एंड की की, तब क्या होगा, तब वही जो होम की में, होम की में आप स्टार्टिंग जो शुरुआत थी, जो शुरू पर आप चले गए थे, इसमें आप जाएंगे एंड में, यानी कि अंत में। जैसे कि आप किसी डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हैं, किसी फाइल में काम कर रहे हैं, उसमें 10 पेज है, आप सातवें पेज पर आपका कर्सर ब्लिंक कर रहा है, आप उसके अंत में जाना चाहते हैं फाइल या डॉक्यूमेंट के, तब आप यूज़ करेंगे control plus and key, control plus end key. इसके अलावा देखिए कुछ इनसे वैसे प्रश्न नहीं बनता, बन भी सकता है नहीं, परंतु मेरा काम आपको बताना था कि कोई भी किसी प्रकार का भी डाउट या किसी भी प्रकार का कोई भी प्रश्न छूटे ना हमसे, चाहे वो पूछे, चाहे इंपॉर्टेंट हो या ना इंपॉर्टेंट हो, क्योंकि पूछा भी जा सकता है। 120 प्रश्न आपको पूछे जाएंगे। अब मैं बात करूंगा पेज अप की की। पेज अप की एक होती है पेज अप की, एक होती है पेज डाउन की, तो नाम से ही इनके पता चल रहा है। एक एक पेज ऊपर जाने के लिए, एक एक पेज ऊपर जाने के लिए, मतलब one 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 by one page up movement करवाने के लिए कर्सर की हम यूज़ करेंगे पेज अप की। देखिए अप है तो ऊपर, डाउन यानी कि एक एक पेज नीचे कर्सर की मूवमेंट करवाने के लिए, यानी कि वन बाय वन पेज नीचे जाने के लिए। जैसे आप 10वें पेज पर है, उसके बाद आप ग्यारहवें पर, ग्यारहवें पर जाने के लिए, बारहवें पर जाने के लिए, तेरहवें पर जाने के लिए, यानी कि नीचे की तरफ जा रहे हैं तो एक एक पेज है, 10वें से ग्यारहवें पर, ग्यारहवें से बारहवें, बारह से तेरह पर, तो आप यूज़ करेंगे पेज डाउन की।
देखिए कीबोर्ड को पढ़ने में थोड़ा टाइम लगेगा, पर इतनी फिर गारंटी रहेगी कि कीबोर्ड से किसी भी प्रकार का एग्जामिनर क्वेश्चन बना ले तो जो मैंने आपको करवा दी इससे बाहर नहीं बने, क्योंकि हम कीबोर्ड को बिल्कुल डिटेल में पढ़ रहे हैं, किस की का क्या यूज़ होता है वो बिल्कुल हम समझ लेंगे, ताकि जिस भी प्रकार का क्वेश्चन बन जाए आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। अब हम बात करेंगे स्पेशल, और देखिए आज कंप्यूटर की एक और क्लास लगेगी शाम को, यानी कि कीबोर्ड आज हम ख़त्म कर देंगे। स्पेशल पर्पस की, स्पेशल पर्पस कीज़ के बारे में हम बात करेंगे। तो स्पेशल पर्पस कीज़ के अंतर्गत सबसे पहले हम बात करेंगे कम्बिनेशन कीज़ की। बात करेंगे सबसे पहले हम कम्बिनेशन कीज़ की। तो देखिए नाम से पता है कम्बिनेशन, यानी कि किसी के सहयोग से जो कीज़ काम करती होंगी। और देखिए कम्बिनेशन कीज़ का एक और नाम होता है मॉडिफायर, क्योंकि एग्जाम में शायद अगर मॉडिफायर लिखा है तो आप कहेंगे कि ये तो करवाया नहीं, तो कम्बिनेशन कीज़ को ही क्या कहते हैं, मॉडिफायर कीज़ भी कहा जाता है। तो कम्बिनेशन कीज़ ऐसी कीज़ होती हैं जिनका अकेले में, यानी कि उनका खुद का कोई अपना अस्तित्व या अपना यूज़ नहीं होता। अगर मैं सिर्फ अकेली उस कम्बी कीज़ को प्रेस करूं तो उसका कोई यूज़ नहीं होगा, उसका कोई काम नहीं होगा। अगर उसे मैं किसी और कीज़ के साथ कंबाइन करके किसी और कीज़ के सहयोग से उसका यूज़ करता हूं तभी वो, अ, उनका यूज़ है, वैसे अकेले में उनका कोई यूज़ नहीं है। तो कम्बिनेशन कीज़ कौन-कौन सी होती है, सबसे पहले तो प्रश्न ये बनता है कम्बिनी-, कम्बिनेशन कीज़ कितनी होती हैं, तो सबसे पहले इसका आंसर होगा तीन। कम्बिनेशन कीज़ होती हैं तीन, कौन-कौन सी होती हैं, शिफ्ट, कंट्रोल और ऑल्ट। ऑल्ट तो जी आप याद रखेंगे, एक प्रश्न ऐसे कंट्रोल की किस की का उदाहरण है, जो कंट्रोल है वो किस की का उदाहरण, आपको ऑप्शन दे रखे होंगे, टॉगल की, होम की, फंक्शनल की, ऐसे वगैरह वगैरह ऑप्शन दे रखे हैं, तब आपका आंसर होगा कॉम्बिनेशन की या मॉडिफायर कीज। क्योंकि अगर शिफ्ट को आप अकेले में दबाते हैं, प्रेस करेंगे तो उसका कोई यूज़ नहीं है। शिफ्ट को आप किसी और, जब आप किसी और कीज़ के साथ इसका यूज़ करेंगे तभी ये अपना काम देगी, इसका इस्तेमाल कर पाएंगे आप। शिफ्ट, कंट्रोल और ऑल्ट जी आप याद रखें। इसके अलावा देखिए इसका एक और नाम भी होता है इन तीनों को, जैसे शिफ्ट, कंट्रोल, अल्ट, इन्हें हम क्या कहते हैं, एडजस्टमेंट कीज़ भी कहते हैं, एडजस्टमेंट कीज़। तो ये भी आप याद रखेंगे। कॉम्बिनेशन कीज़, प्रश्न क्या बनेगा, combination keys, shift, control, alt क्या है, कॉम्बिनेशन कीज़। कॉम्बिनेशन कीज़ कितनी होती है, तीन। कॉम्बिनेशन कीज़ का दूसरा नाम मॉडिफायर कीज़, कॉम्बिनेशन कीज़ का तीसरा नाम एडजस्टमेंट कीज़। तो आज हम इतना ही करेंगे क्योंकि वीडियो फिर ज़्यादा लंबी चली जाएगी। तो कीबोर्ड आज हम ख़त्म कर देंगे और देखिए पूरा सिलेबस आपका कंप्यूटर का कंप्लीट करवाया जाएगा। देखिए 25 अक्टूबर तक तो आपके फॉर्म फिल ही होने हैं, यानी कि एक महीने के लगभग आपके पास अभी समय पड़ा है। तो तब तक हम अपना कंप्यूटर एच पी जी के जो सारा हम सिलेबस, हम थ्योरी पूरी कंप्लीट करेंगे। उसके बाद सिर्फ हम M C Qs, M C Qs, M C Qs यानी कि सिर्फ मॉक टेस्ट ही किया करेंगे, ताकि फिर कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं रहेगी कि कोई क्वेश्चन आपका कंप्यूटर का छूट जाए। क्योंकि एम सी क्यूज़ करवाने का तभी फ़ायदा अगर आपने थ्योरी पढ़ी हो, बिल्कुल समझ कर पूरा सिलेबस कवर किया हो। अगर मैं शुरू में सीधे एम सी क्यूज़ करवा दूँ तो फिर आप सारे क्वेश्चन कर पाएंगे इसकी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, क्योंकि जो मैं क्वेश्चन आपको एमसीक्यूज़ के रूप में करवाऊंगा शायद हो सकता है कि उस टॉपिक से रिलेटेड वो क्वेश्चन पूछा ही ना जाए, उस क्वेश्चन को घुमाकर पूछा जाए या किसी दूसरे तरीके से। जैसे मैंने मान लीजिए अगर हम आपको सिर्फ एमसीक्यूज़ करवा रहा होता तो मैं आपसे क्या पूछता, कम्बिनेशन कीज़ कितनी होती हैं, तीन। जब मैं ऐसे पूछ लेता शिफ्ट कंट्रोल या शिफ्ट क्या है कम्बिनेशन कीज़, बाकी मैं कंट्रोल ऑल्ट के बारे में आपको नहीं बताता, शायद एग्जाम में कंट्रोल के बारे में पूछा जाता। मान लीजिए मैं आपको शिफ्ट कंट्रोल ऑल्ट के बारे में भी बता देता कि जी कम्बिनेशन कीज़ हो तीन हो, तीन होती हैं, एग्जाम में आपको मॉडिफायर कीज़ आ जाता। फिर कोई भी आपको एमसीक्यूज़ करवा रहा होगा तो वे सिंपल आपको सीधा क्वेश्चन करवा रहा होगा कि कम्बिनेशन कीज़ कितने, तीन। जहाँ से आपको ये बता दें कौन कौन सी होती है, परंतु एडजस्टमेंट कीज़ भी उन्हें कहते हैं, मॉडिफायर कीज़ भी उन्हें कहते हैं, जी आपको कोई नहीं बताएगा। एग्जाम में कम्बिनेशन की जगह मॉडिफायर भी लिखा हुआ आ सकता है, तब आप कहेंगे हमने जी पढ़ा ही नहीं है। तो पहले बिल्कुल जो रेगुलर क्लासेस आप लगाइए, उसके बाद हम एमसीक्यूज़ करेंगे। एक या दो या तीन क्लासेस लगाने के बाद हम एमसीक्यूज़ जितना हम पढ़ लिए हैं उनसे हम एमसीक्यूज़ भी किया करेंगे कि एग्ज़ाम पिछले जो भी एग्ज़ाम हुए हैं, कोई भी एग्ज़ाम जिसमें कंप्यूटर पूछा गया है, इन टॉपिक से किस तरह से क्वेश्चन बनाए गए हैं। <clears throat> तो आज की वीडियो में इतना ही। तो वीडियो को जैसे शेयर कीजिएगा ताकि और भी जो इस तैयारी एग्ज़ाम की तैयारी करें वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। तो इस वीडियो में इतना ही, और वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।